Hello my dear lovely kids, how are you all? I hope you all are fit, fine and very happy at your home. Well, as you can see over here, what? A से लेकर Z तो लिखा है, कौन सी बड़ी बात है? बिल्कुल कोई बड़ी बात नहीं है, बस हम तो थोड़े से लेटर्स के बारे में कुछ स्पेसिफिकेशन जानने वाले हैं। अब आप सोचेंगे स्पेसिफिकेशन मतलब? वो छोड़ो, हम बताते हैं कि हम क्या खास जानने वाले हैं, ठीक है? पर उससे पहले ना एक बात मुझे बताओ, जब भी आपको चोट लगती है तो आपके मुंह से सबसे पहले क्या निकलता है? अब कोई बच्चा कहेगा कि जब चोट लगती है तो मेरे मुंह से निकलता है आ, या फिर कोई कहेगा कि जब मुझे चोट लगती है या फिर मुझे अचानक से डर लगता है तो मेरे मुंह से निकलता है ई। और सोचो कि अचानक से आप कहीं जा रहे हो और कुत्ता भौंक जाए तो भौंकने में या कुछ अचानक से सामने आ जाए तो कैसा लगेगा? आई, डर लग जाता है ना। और एक और बात है कि जब कभी-कभी हमको कोई चीज़ अमेज़ करती है, आश्चर्यचकित करती है, तब हमारे मुंह से कैसे निकलता है? ओ। और कभी-कभी एक और ऐसा साउंड है जो हमारे मुंह से निकलता है जब हम अगेन या तो चोट लग जाती है <clears throat> या फिर डर लग जाता है या फिर अचानक से कुछ भी हो जाए तो बेसिकली हमारे एक्सप्रेशंस को निकालने के लिए या शो करने के लिए ओ, ये तो मैं बताना ही भूल गई। <laughs> सो, ये कुछ साउंड्स हैं जो अक्सर हमारे मुंह से निकल जाया करते हैं, जैसे कि आ, ई, आई, ओ, ऊ। तो इंग्लिश वालों ने क्या किया पता है? ये चीज़ें पकड़ ली और उन्होंने इसको नाम दे दिया VOWELS. और इस तरह से हमने सीखा VOWELS. These are the VOWELS. हम इनको यहाँ पर लिख लेते हैं। कौन कौन से साउंड थे? आ, ई, आई, ओ, उ।
So these are the five vowels. We are going to learn about these letters या फिर इन लेटर्स का स्पेसिफिकेशन ये है कि ये vowels कहलाते हैं। जैसे हिंदी में अ से लेकर आह तक मात्राएँ होती हैं, वैसे ही इंग्लिश में A E I O U vowels होते हैं, जिनकी हेल्प से हम प्रोनाउंसिएशन को एक सपोर्ट करते हैं। Like the word vowel itself, V के बाद एक वॉवल लगा है, यानी ओ, ओ एक वॉवल है ना, तो वॉवल लगा है इसलिए हम वी और ओ को मिलाकर वो पढ़ पा रहे हैं। डब्ल्यू के बाद ई लगा है जो एक वॉवल है, इसलिए हम इसको भी व पढ़ पा रहे हैं। फिर एल के बाद एक और कॉन्सोनेंट है, एक और लेटर है, इसलिए हम ल को सिर्फ ल पढ़ रहे हैं, है ना। By the way these five vowels के अलावा जो भी बचा कुचा है, क्या बचा कुचा है? बी है, सी है, डी है, एफ है, जी है, एच है, जे है, के है, एल है, एम है, एन है, फिर P Q R S T है और V W X Y Z है। ये सब क्या है? ये सब हैं कॉन्सोनेंट्स। सो अल्फ़ाबेट्स दो तरह के होते हैं। First one is A E I O U vowels और बाकी सब बचा कुचा कॉन्सोनेंट्स। ओके, अब हम इसके बारे में थोड़ा सा और नॉलेज बढ़ाएँगे। जैसे कि अगर हम जानना चाहते हैं कि ए का यूज़ कैसे होता है, चलो सबसे पहले हम लिखते हैं ए। अब ए के बारे में हम जानते हैं, क्या जानना है भाई ए के बारे में? ए से हम ए का उच्चारण करते हैं, जैसे कि एप। ओके, एक और उच्चारण है वो है ए, जैसे कि एप्पल। अब एक उच्चारण और बाकी रहता है, वो है अ, लाइक अमेरिका। कॉमनली ए और ए होता है। Next one is E. A के बाद ई है ना, ई के भी उच्चारण कौन से होते हैं ज़्यादातर? या तो ई होता है जैसे कि इनफ, या फिर ए होता है जैसे कि एग।
बड़ी ई भी होता है, जैसे कि ईयर। ओके, सो हमने ए पढ़ लिया, ई पढ़ लिया, अब क्या है हमारा? आई। आई के लिए हमारे पास एक तो छोटा ई है, जैसे कि igloo. Do you know what is igloo? Yes, ये आइस ब्लॉक से बनता है, बर्फीला घर कह सकते हैं हम इनको। हालांकि मैं तो कभी गई नहीं, पर आप लोग जब कभी जाएं ना तो मुझे ज़रूर बताना। ओके, चलो ये तो हो गया आई से ई। एक और होता है, वो क्या होता है? आई खुद। हम इसको आई की तरह भी पढ़ते हैं, आई या आई दोनों कह सकते हैं हम। जैसे कि क्या एग्जाम्पल है? I stands for, that's right, I stands for ice cream. Okay, so हमने आई के भी दो तरह के प्रोनाउंसिएशन सीख लिए। Now what is next? Well, next is O. ये है ओ। ओ के लिए हम क्या सोचते हैं भाई? सोचो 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 सोचो। ओ, हम्म, ओ के लिए तो सबसे पहले हम ओ ही सोचते हैं, जैसे कि ओ है ना, या फिर हमारा ऑरेंज तो है ही। Then what is next? Next one can be taken ओ, जैसे कि ऑब्वियसली, है ना, हो गया। ओ से हमको ओ मिल गया, ओ मिल गया। Now next क्या है? कुछ बचा क्या? देखो तो, देखो तो, देखो तो। Yes, we have U. Well, U का प्रोनाउंसिएशन होता है अ, जैसे कि अप या फिर अंकल या फिर हमारा सबसे कॉमन अम्ब्रेला। सो अभी तो हमने ये सारे लेटर्स, that means vowels से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स सीखे और उनका प्रोनाउंसिएशन सीखा। जब ये लेटर्स किसी वर्ड के बीच में आता है तब कैसा होता है, वो भी हम जल्दी ही सीखेंगे। Okay, till then bye bye.